लो जनाब, हर बंदा आजकल परेशान है, AI मेरी जॉब खा जाएगी। ਕੀਤਾ ਕੱਖ नहीं, अप्लाई किते नहीं ਕੀਤਾ, ना कोई जॉब कर रहे हैं, लेकिन AI मेरी जॉब खा जाएगी। भाई पहले ले तो लो। जो लोग कर रहे हैं उनको तो टेंशन हो। आजकल के स्टूडेंट्स जिनको AI का पता नहीं है वो बस ऐवें सुन के कह रहे हैं कि AI मेरी जॉब खा जाएगी। मैं आपको एक तनबीह दे देता हूँ, AI ने जितनी जॉब्स क्रिएट करनी है ना उतनी खानी नहीं है। ऑटोमेशन जितनी होनी है उतनी ज्यादा नई जॉब्स आनी है। मिसाल के तौर पे अगर AI सब कुछ ऑटोमेट कर देगी, आप खुद सोचे कि नई कितनी कंपनीज नहीं लगेंगी, न्यू कितनी न्यू जॉब्स आएंगी। There are many endless opportunities जो आने वाली हैं। तो AI भाई आपकी जॉब नहीं खाने वाली। जब तक आप AI को सीखते नहीं है ना तब तक आपको इस परेशानी का सामना हो सकता है। कुछ कुछ जैसे आप इस चीज को सीख जाएंगे या इसकी अवेयरनेस आपको आ जाएगी, उसके बाद कोई इशू नहीं है। चले मैं आपको बताता हूं अपॉर्चुनिटीज कहां कहां पे होंगी और AI job खाने की बजाय जॉब क्रिएट करेगी। कैसे, कहां पे, let's see it together. सबसे पहले जहां पे AI impact करने वाली है, that is job displacement short term, यानी कि डिस्प्लेस होंगी जॉब्स। कि एक बंदे को कहा जाएगा कि तुम यार अच्छे मैकेनिक नहीं हो, हमारे पास एक बंदा है जिसको AI की बेस पे मैकेनिक ही आती है, उसको हम रख रहे हैं, तो डिस्प्लेसमेंट होगी जॉब की। ठीक है, आगे चलते हैं। लॉन्ग टर्म आउटलुक देखें ना तो ये इकोनॉमिकली बहुत ज्यादा ग्रो करने का मौका देगी कंट्रीज को। जो बेचारे कंट्रीज हमारे पाकिस्तान जैसे थोड़े से इकोनॉमिकली बड़ी स्ट्राइक के अंदर हैं, बहुत पीछे जा चुके हैं इस वक्त। पेट्रोल की प्राइसेस जो कल परसों इंक्रीज हुई हैं, you know about that. तो हमें एक मौका मिल सकता है AI के थ्रू ग्रो करने का, यानी कि हो सकता है कोई ऐसी ऐप बना ले कोई एक बंदा पाकिस्तान में उठ के, या मल्टीपल ऐप्स ऐसी बन जाए या सॉफ्टवेयर ऐसे बन जाए जो दुनिया यूज करने लग जाए। सो AI हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ के अंदर पार्ट अदा कर सकती है। ठीक है, and then new job opportunities. AI इतनी ज्यादा जॉब अपॉर्चुनिटी लेके आएगी। सबसे पहले साइबर सिक्योरिटी में जितना ज्यादा डेटा होगा, जितना डीप फेक और इस तरह की चीजें आएंगी, उतनी ही साइबर सिक्योरिटी में जॉब ज्यादा आने वाली हैं। हर कंपनी क्या, हर बंदे को साइबर सिक्योरिटी का बंदा चाहिए होगा। यानी कि जैसे आजकल होता है ना, आपको पता होगा कि, अम, पुराने दौर के अंदर, अ, जब शादी होती थी तो कैमरामैन की कोई इतनी जरूरत नहीं होती थी, ऐसा ही है, कोई इक्का दुक्का मूवी बनती होती थी, वो भी जो बंदा अफोर्ड कर पाता था वो मूवीज बनवा लेता था शादियों पे। बट अब क्या हो रहा है, हर बंदे के पास एक कैमरामैन की सहूलत है। They are paying a lot of money just for filming their शादी की मूवी। ठीक है, अब आप अंदाजा लगाएं उसके बाद क्या हुआ है, इतना बूम आ गया कि हर बंदे के पास मोबाइल है, पूरी की पूरी शादी की मूवी हर मोबाइल में होती है। क्या हुआ, क्या वो पुराने का सारे के सारी जॉब जाती रही? नहीं, उनकी जॉब वहीं पे है। On the other side there are some skill set जो लोगों के पास है और वो अपने अपने पर्सनल यूज के लिए उसे यूज कर रहे हैं। तो साइबर सिक्योरिटी भी इस तरीके से आएगी। एआई बेस्ड असिस्टेड फील्ड्स आने वाले हैं जो हर एक फील्ड के अंदर होगा कि एआई आनी होगी फिर आप कुछ कर पाएंगे। New products and new industries आएंगी। कभी आपने सोचा था कि आप एक ऐप बना के अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं? कभी किसी ने सोचा था कंटेंट राइटिंग में पैसा है? 2012 से पहले किसी ने सोचा था मेरे जैसे ने कि यूट्यूब पे वीडियो डालने से आपको कुछ डॉलर्स मिलते हैं? पता ही नहीं होता था इन चीजों का। और पाकिस्तान में जो लोग इसको कहते थे ना, वो कहते थे ओ, जाओ यार ऐसे कौन पैसे देता है। सो now people know कि इंटरनेट पे पैसा कमाया जा सकता है। यही काम फ्यूचर में होना है, नए करियर पाथ्स आने, नई पर्सपेक्टिव आने, जॉब सारी की सारी ऑटोमेशन की तरफ चली जानी है, ठीक है। Automation frees humans for more complex tasks. मतलब ये कि आप आजकल जो छोटे मोटे काम कर रहे हैं ना एज ए ह्यूमंस, आपके वो जो आप, अ, छोटे मोटे काम कर रहे हैं वो एआई ने रिप्लेस कर देने हैं, फिर आप स्किलफुल लेबर में चले जाएंगे और आप कम्प्लेक्स टास्क करेंगे, ठीक है। Then हमारे पास आ जाते हैं कंसर्न्स, इसके कौन कौन से हैं। सिर्फ वो लोग जॉब लूज कर सकते हैं जो लो स्किल इंडस्ट्री है, बिल्कुल लो स्किल, बस सारी जिंदगी एक ही काम सीखे है, वो क्या है जी, ड्राइविंग। अगर ऑटोनॉमस ड्राइविंग आ गई तो वो तो गए ना, तो लो स्किल लेबर को ये प्रॉब्लम हो सकती है। समझ आई बात की? अब आपको पता है कि उबर यहाँ पे डिफरेंट सिटीज के अंदर उबर चलती नहीं है, यूरोप के अंदर या वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर। रीजन क्या है? सिंपल रीजन है, वो टैक्सी एसोसिएशन जो है वो उनको आगे आने नहीं देती। सो इसी तरीके से ऑटोनॉमस ड्राइविंग जो है उनका और फिर इनका रोला बनेगा। क्यों? उनको आती ड्राइविंग की स्किल है, what they they can do other than that. So इस वजह से लो स्किल इंडस्ट्री जो इस तरह की होंगी उनको इम्पैक्ट पड़ेगा। हमें क्या करना है, हमें पॉलिसी मेकर्स, एजुकेटर्स और बिजनेस वर्ल्ड के साथ मिलकर कोलेबोरेट करके एआई बेस्ड चीजों को आगे तो लेके आना है, लेकिन जॉब को भी रिटेन करना है। मिसाल के तौर पे उन ड्राइवरों को हमें बताना है कि भाई ये काम जाने वाला है, आप ऐसा करो, इनको सुपरवाइज करना सीख लो कि कौन सी गाड़ी कितने बजे कहाँ पहुंच रही है, उनकी बैटरियां चेंज करना सीख लो, मतलब आपकी स्किल ट्रांसफॉर्म हो जाएगी। ड्राइवर वही रहेंगे लेकिन उनको स्किल्स और मिल जाएंगे और वो काम और करने लग जाएंगे। इसी तरीके से एजुकेशन एंड ट्रेनिंग बदल जाएगी। आपको, आप में से कितने लोगों को पता है एआई प्रोफेसर्स का? हार्वर्ड ने लॉन्च की है एआई प्रोफेसर, और रोबोट बनाया, क्लास के सामने लाके खड़ा कर दिया, लो जी वो पढ़ाता भी है, पढ़ाती है I think so, हाँ फीमेल थी, आई आई फॉरगॉट that. तो पढ़ाती भी है वो, ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਸਵਾਲ ਕਰੋ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਦੇਖੋ, ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਜਾਂ ਬੰਦੇ ਤੇ ਥੱਕ ਜਾਣ, रोबोट ਕਿੱਥੋਂ ਥੱਕਦਾ है, जो मर्जी पूछी जाओ। ऊपर से उसके पास नॉलेज क्या है, सारी की सारी दुनिया का एआई का नॉलेज है उसके पास। सिर्फ आप चैट जीपीटी लगा दो उसे, उसने तो नहीं ना थकना, उसने तो ट्रेन होना है। So that's why we need to be more in education and training, we need to use AI. फिर हमारे पास अब जो मेन चीज है ना, एआई बेनिफिट सभी को बराबर मिलने चाहिए। That's the most important thing. ये नहीं है कि अमीर को ज्यादा फायदा है और गरीब को कोई फायदा नहीं है। तो ये चीज किसने सोचनी है? गवर्नमेंट ने। तो ऑब्वियसली बहुत ज्यादा जॉब्स क्रिएट होंगी, जिनके लिए मसला है मैंने वो भी आपको बता दिया। ये नहीं होने वाला कि डेटा साइंटिस्ट को एआई रिप्लेस कर देगी, एआई इंजीनियर को एआई कैसे रिप्लेस कर सकती है, मुझे खुद बताएं। हाँ, हो सकता है 200 साल बाद शायद पॉसिबल हो, जब तक आ, हो सकता है कि हमारे एक्सरे में सिर्फ हड्डियां ही नजर आए कब्र के अंदर, but we we don't know about that, we still don't know about that. हम में से कोई नहीं होगा तब शायद ये मुमकिन हो। कहने का मकसद ये है लिटरली कि हम में से कोई नहीं होगा तब जाके शायद ये मुमकिन हो कि हमारी जो एआई जो है वो टोटली एआई को रिप्लेस कर रही है। सो, अगर आपने इन चीज़ों को फर्दर सीखना है तो मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ, अच्छा रिक्वेस्ट नहीं मैं करूँगा, मैं वैसे बता देता हूँ अगर किसी ने देखना है तो टॉम क्रूज की जो नई मूवी आई है ना वो जरूर देखें, उसमें एआई का बहुत बोलबाला है और वो बड़े हाई लेवल पे एआई बताई गई है। और अगर कोई एआई पैशनेट होके सीखना चाहता है वो एक दफा वो देखो, ठीक है। ऑब्वियसली सीखने के पर्पज से उसकी कलाबाजियां देखने ना जाइएगा, एआई का कॉन्सेप्ट देखिएगा उसमें से। रीजन क्या है, वो लोग इस पे काम कर रहे हैं और हम लोग क्या करते हैं, सास को बहू से लड़ा दिया, ठीक है, बंदे दे नाल बुढ़ी रूसी है, चलो उत्ते ड्रामा बना दिया। So we don't know about these things, इस वजह से हमें अंग्रेजों की तरफ रुख करना पड़ता है because they are working on this. Otherwise अगर पाकिस्तान में ऐसा कोई सीरीज या कोई ऐसी चीज बनी है एआई के ऊपर तो please let me know, so मैं उसे भी रिकमेंड करूंगा। This is how you do. और अगर अभी आपका कोई भी क्वेश्चन है then you can let me know. उसके बाद हम इस कोर्स के मेन गोल्स पे बात करेंगे and then we will see कि हमने आइंदा कैसे आगे प्रोसीड करना है। आपका किसी का कोई क्वेश्चन है you can write down in the chat now.